तो hello everyone, my name is Meet and you are watching technical government job all over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं पोस्ट ऑफिस की लेटेस्ट जॉब वैकेंसी के बारे में। कौन कौन सी पोस्ट है, पोस्ट वाइज क्या रिक्वायरमेंट है, क्या प्रोसीजर है सिलेक्शन का इस बार, ठीक है, कैसे आपको यहाँ पे अप्लाई कर लेना है, कब से कब तक, सारी चीज़ों को एक एक करके कवर करेंगे। वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि वीडियो का हर एक पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, इसी तरीके से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिएगा ताकि जो इसके बाद चैनल पर वीडियो आ रही है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। बाकी इस अपडेट के अलावा और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट है जिनकी वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर जो इसके अलावा वैकेंसी आई है आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको बेनिफिट ही होगा। हमारी अगर ऑफिशियल साइट को आप सीधा गूगल पे टाइप करिए, आपको पहले नंबर पे साइट मिल जाती है। चलिए फिलहाल बात कर रहे हैं इंडिया पोस्ट ऑफिस की लेटेस्ट जॉब अपडेट के बारे में, क्या क्या रिक्वायरमेंट है, कब से कब तक अप्लाई करना होगा, हर चीज़ को डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और प्यारा सा लाइक कर देना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। और आप कौन कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं, आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, कमेंट ज़रूर कर देना फटाफट, क्योंकि आपकी नियर बाई जो भी वैकेंसी आती है मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको उसका बता पाऊँ, क्योंकि कैंडिडेट को पता ही नहीं चल पाता नियर बाई वैकेंसीज का। तो अपनी लोकेशन, अपनी क्वालिफिकेशन के साथ जरूर कमेंट आप कर देना। एक और आपके लिए गुड न्यूज़ है, एक तो रेलवे का लेटेस्ट वैकेंसीज आ गया है, ठीक है, एक आ गया फ्लिपकार्ट की तरफ से। इसके बाद ये दोनों वीडियोस आपको मिलेंगी हमारे सेकंड यूट्यूब चैनल जिसका नाम है मीत शर्मा चैनल। यूट्यूब में लिखना मीत शर्मा चैनल, आपको पहले नंबर पर चैनल मिल जाएगा। फिलहाल बात कर रहे हैं हम पोस्ट ऑफिस की लेटेस्ट जॉब अपडेट के बारे में। तो पोस्ट ऑफिस की जो वैकेंसीज है आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल दोनों ही। जॉब लोकेशन आपके नियर बाय ही मिलने वाली है, इवन आपको अपनी लोकेशन में ही यहाँ पे अप्लाई करना है, बहुत बेनिफिट आपको मिलेगा, आपको बताऊंगी, ठीक है। इसमें देखिए notification, ministry of communication department of post, ठीक है। अप्लाई मोड की बात करें ऑनलाइन है, कोई अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है। मेल एंड फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अगर एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ देखिए जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस मतलब अनरिजर्व की हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है। फीमेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई भी फी नहीं है, फीमेल चाहे रिजर्व कैटेगरी से है चाहे अनरिजर्व कैटेगरी से है, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ अप्लाई करना है। रिजर्व के मेल के लिए भी कोई फी नहीं है। तो यहाँ पे रिजर्व कैंडिडेट के मेल कैंडिडेट की भी कोई फ़ी नहीं है और फीमेल की भी कोई फ़ी नहीं है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ बात करें वैकेंसी कौन कौन सी है, तो यहाँ पे आपको बताना चाहती हूँ चार टाइप की टोटल वैकेंसीज है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पांच टाइप की है, पांचवें नोटिफिकेशन रिलीज भी हो गया, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे है जीडीएस मतलब ग्रामीण डाक सेवक की, सेकंड है एमटीएस, थर्ड है पोस्टमैन, एक है मेल गार्ड की, ठीक है। एक नोटिफिकेशन आ भी गया, वो भी बताती हूँ, ठीक है। ये जो ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसीज है इसमें टेंथ, twelfth graduate, ठीक है, तीनों ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इस पोस्ट के लिए जो मल्टीटास्किंग स्टाफ के है इसमें टेंथ या ट्वेल्थ, ठीक है, और पोस्टमैन के लिए ट्वेल्थ या ग्रेजुएट, इसके साथ साथ जो आपके मेल गार्ड की है इसके लिए भी ट्वेल्थ और ग्रेजुएट। अब मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए यहाँ पे जो सैलरी है twenty eight thousand forty nine, postman के लिए twenty one thousand seven hundred, mail guard के लिए यहाँ पे twenty one thousand seven hundred, ये आपकी स्टार्टिंग सैलरी है, ठीक है। अराउंड आपके ये स्टार्टिंग से लेके आपके ये sixty nine thousand one hundred तक सैलरी है, ठीक है। अब इसके अलावा नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर की, आप इन चारों में से किसी भी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, ठीक है, आपके यहाँ पे क्वालिफिकेशन के मार्क्स के अकॉर्डिंग मेरिट लगेगी। अगर आप जीडीएस के लिए अप्लाई कर रहे हो उसी के बेसिस पे आपको सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है। पहली चीज़ आप ध्यान रखना जीडीएस की पोजीशन के लिए आपके जो आप अपनी लोकेशन से बिलोंग करते हैं, चाहे वहाँ पे कम वैकेंसी है बट आपको वहाँ पे एक बेनिफिट मिलता है जो कि लोकल लैंग्वेज का होता है, ठीक है, तो आपको अपनी लोकेशन में अप्लाई करना है। अगर आप हिंदी जानते हैं तो आपको लगता है कि किसी अदर लोकेशन में ज़्यादा वैकेंसी है तो आपको उन, उस स्टेट की लोकल लैंग्वेज भी आती है, तब आप वहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर आपकी लोकल लैंग्वेज ही सिंपल है, जैसे कि आपकी पंजाबी है, हरियाणा है, हरियाणवी है, ठीक है, तो आप अपनी लोकेशन में अप्लाई करें। बट अगर आप सपोज एट महाराष्ट्र के लिए अप्लाई करें, वहाँ की आपको लोकल लैंग्वेज तो नहीं आती, तो वहाँ पे अगर आपकी शॉर्ट लिस्टिंग भी हो जाती है, सिर्फ आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ही बाहर चले जाते हैं। तो ये चीज़ का ध्यान रखना, वहाँ की लोकल लैंग्वेज क्या है वो आपको पता होना चाहिए, तब आपको अप्लाई करना है, नंबर ऑफ पोस्ट ज़्यादा देख के, ठीक है। अब इसके लिए एक नोटिफिकेशन जो है वो ड्राइवर का टेंथ पास का वो रिलीज हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पोस्टमैन, एमटीएस और जो मल्टीटास्किंग स्टाफ की जो पोजीशन है इसके लिए आपका एग्जाम भी हो सकता है, उसके बेसिस पे सिलेक्शन है। क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे चाहिए वो आप सारा देखना, जो कि आपका मैट्रिक का चाहिए डेट ऑफ बर्थ के लिए, ठीक है, टेंथ पास का। उसके बाद आधार कार्ड, नेक्स्ट अपना कास्ट सर्टिफिकेट अगर एप्लीकेबल है वो चाहिए होगा। एज कम से कम 18, मैक्सिमम 37 है अदर पोस्ट के लिए। अगर मैं जीडीएस के लिए बताऊं उसके लिए मिनिमम 18, मैक्सिमम 40 है, प्लस 10 से 15 साल का रिलैक्सेशन है, ठीक है। लास्ट में आपको लिंक मिल जाएंगे जो नोटिफिकेशन का है, ये अप्लाई का। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, इसमें आप कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं। ड्राइवर के लिए मैंने आपको बताया अप्लाई शुरू हो गया है, बाकी जीडीएस और अदर जो वैकेंसीज मैंने आपको बताई हैं इसके लिए जो अप्लाई की अगर हम बात करें कुछ डेज में ही हमें नोटिफिकेशन इनमें से एक पहले देखने को मिल सकता है। ये शॉर्ट अपडेट अभी आया है, ठीक है, हमें नेक्स्ट वीक देखने को मिल सकता है। पहले जीडीएस के ही चांसेस है, जैसे ही वो आएगा मैं आपके लिए वीडियो ले आऊँगी उसी वक्त कैसे कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करना होगा। इसके अलावा मैंने आपको बताया आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं, अपनी क्वालिफिकेशन के साथ कमेंट ज़रूर करना ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि आपके नियर बाय जो वैकेंसी आपको पता भी नहीं चलती वो भी आई, मैं आपको सबसे पहले उसका बता पाऊँ, ठीक है। मैंने आपको बताया दो अलग अलग नोटिफिकेशन आ गए हैं, वो दोनों वीडियोस हमारे second channel Meet Sharma channel पे इसके बाद आएंगी, तो हमारा ये भी चैनल सब्सक्राइब रखना। Technical government job all over India पे पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना।
इसी के साथ हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आपको कुछ भी क्वेरी होती है, कुछ हेल्प चाहिए, ठीक है, तो आप हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हैं, Instagram पे, Facebook Page पे, उसके भी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे। Thanks for watching.